First of all good morning to all of you. तो अपन लेक्चर कंटिन्यू करते हैं हाइड्रोलॉजी का, लेक्चर नंबर 21 यूनिट 6 हाइड्रोलॉजी अपन पढ़ रहे हैं। तो लास्ट लेक्चर में हमने जो चीज़ें पढ़ी थी वो किससे रिलेटेड पढ़ी थी, हमने हमने पढ़ा था एवेपोरेशन क्या होता है, रेनफॉल के जो मेजरमेंट थे बाकी वो हमने कर चुके थे। उसके बाद हमने एवेपोरेशन पढ़ा था, उसके बाद ट्रांसपिरेशन के बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें पढ़ी थी। अब हम देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक, वो क्या है हमारा स्ट्रीम फ्लो मेजरमेंट। इसका मतलब क्या है, देखो वही हाइड्रोलॉजिकल जो साइकिल था, मैं उस साइकिल की ही सारी चीज़ों को वन बाय वन बता रहा हूँ। जैसा कि मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि उस हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में जो भी चीज़ें हैं उन सभी चीज़ों को हम पढ़ेंगे आगे। तो देखो उसमें आपने एक चीज़ देखी थी इस तरह से कि यहाँ पर एक रन, यहाँ पर एक इस तरह से था ट्रांसपिरेशन, मैंने यहाँ आपको बताया था ट्रांसपिरेशन होता है। और ये क्या होता है प्रोसेस, ये होता है हमारा रन ऑफ, ठीक। और रन ऑफ के बाद में किसमें जाता है पानी, अगर कहीं पर कोई डिच है, मतलब कोई गहरी गहरा चैनल है, तो पानी किधर तरफ जाएगा, बहता हुआ उधर की तरफ चला जाएगा। जैसे कि हमारे शहर में कभी बारिश वगैरह होती है तो सारा पानी कहाँ जाता है, नालियों में जाता है। सेम उसी तरह ये जो रन ऑफ का पानी है कहीं ना कहीं तो जाएगा, नाली में जाएगा, ठीक है। अगर शहर की बात हो तो नाले या नाली में ही जाएगा पानी, और अगर शहर की बात नहीं हो, ऐसा इलाका है हमारा पहाड़ी इलाका है, तो पानी कहाँ पर जाएगा, ऊपर से उस तरफ जाएगा जहाँ पर ढलान है, जहाँ पर क्या है, ग्राउंड लेवल नीचे की तरफ है। तो अपने आप वो क्या है, एक चैनल के रूप में पानी बहेगा, अपने आप एक रिवर सी बन जाएगी, ठीक है। तो वो क्या है हमारी, उसको हम स्ट्रीम कहेंगे। इसे हम क्या कहेंगे, इसे कहेंगे हम स्ट्रीम। बात क्लियर है? या आपने कोई अलग से स्ट्रीम पहले से ही नेचुरल स्ट्रीम मौजूद है, ठीक है, तो हम उसे तो बोलेंगे स्ट्रीम। ये था हमारा रन ऑफ। यहां से जो पानी बह रहा है इस रन ऑफ के कारण, ये भी एक मास बहुत ज्यादा, जैसे कि अभी आपने रिसेंट में देखा था जयपुर में बाढ़ आई है, तो वो पानी सड़कों पर बह रहा है, तो कोई स्ट्रीम पहले से नदी तो बनी हुई नहीं है वहां पे, बिल्कुल नहीं है नदी, लेकिन पानी तो बह रहा था बिल्कुल सड़कों पे ऐसे जैसे सड़क नहीं क्या हो, ये नदी हो। तो उस पानी को, वही तो वो वो जो पानी है हमारा वो कहलाता है रन ऑफ। उसका भी हमको मेजरमेंट करना है। क्यों? ऐसी कंडीशन के लिए कभी ऐसा नहीं हो जाए कि हम पहले पता तो कर ले भाई अगर इसमें इतना पानी बह रहा है तो उसका डिस्चार्ज कितना है, किस डिस्चार्ज से पानी बह रहा है। तो वो हमारा रन ऑफ था जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो सड़कों पर जो हम पता नहीं कर पा रहे हैं कि कहीं पर भी बह सकता है, वो वो है हमारा क्या, रन ऑफ, सड़क पर बह रहा है। तो पहले से कोई चीज़ चैनल फिक्स नहीं है, पहले से चैनल बना हुआ नहीं है, वहां पर पानी बिखर रहा है, बह रहा है, उसे क्या बोलेंगे हम, रन ऑफ। तो रन ऑफ का डिस्चार्ज भी हमको मेजर करना है। ये जो रन ऑफ था इसका डिस्चार्ज भी हमको मेजर करना है। और ये स्ट्रीम के अंदर अगर पानी कहां पर पहुंच गया है, निचले इलाके में पहुंच चुका है, वहां पर नदी के रूप में बह रहा है, या फिर पहले से कोई नदी बनी हुई थी और सारा पानी आकर के उस बनी हुई नदी में जा रहा है, तो ये क्या कहलाएगी, हमारी स्ट्रीम कहलाएगी। इसका भी हमें डिस्चार्ज निकालना है, इसकी भी कई सारी चीज़ निकालनी है। कई सारी चीज़ क्या, हमें इसकी डेप्थ निकालनी है, पानी कितनी डेप्थ बह रहा है, ठीक है, डेप्थ ज्ञात करनी है, और इसकी, इसमें पानी की वेलोसिटी कितनी है, और इसका डिस्चार्ज, ये, ये तीन चीज़ तो देखनी है हमें। तो स्ट्रीम की ये तीन चीज़ देखेंगे, उसके बाद फिर हम क्या देखेंगे, उसके बाद देखेंगे जो हमारा रन ऑफ है, जो पानी बह रहा है, जैसे बारिश हुई और सड़कों पर पानी बह रहा है तीन फुट चार फुट, तो हम उस पानी का डिस्चार्ज निकालना चाहेंगे। उसे अपन रन ऑफ बोले या फिर क्या कहें अपन, फ्लड भी तो कह सकते हैं भाई। क्या आई है, बाढ़ आ गई है एक तरह से, ठीक है। फ्लड क्या है, एक कैरेक्टरिस्टिक होती है, वो कंडीशन होती है फ्लड जहाँ पर जो पानी है रिवर में या किसी भी नेचुरल स्ट्रीम में या फिर किसी भी जगह एक लिमिट से एक्सेस हो जाता है, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करता हूँ इस तरह से कोई चैनल की, तो इस चैनल का हमने टॉप लेवल ये है, बैंक लेवल जिसे बोलते हैं, आप पढ़ चुके हो, और यहाँ तक हमने इसको पानी का ये फ्री सरफेस लेवल हमने इतना डिसाइड किया हुआ है कि भाई यहाँ तक हम पानी को जाने देंगे, या फिर इसे एच एफ एल बोले हाई फ्लड लेवल, यहाँ तक हम जाने देंगे, इससे ऊपर पानी नहीं जा सकता। लेकिन बारिश इतनी ज़्यादा हो गई भाई, पानी का लेवल तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा इस स्ट्रीम के अंदर, पानी का लेवल बढ़ के इतना हो गया और पानी यहाँ से ओवरटॉप करके आसपास के इलाके में जा रहा है। तो ये जो कंडीशन है, जिस कंडीशन में पानी बहुत ज़्यादा बढ़ करके इधर उधर जा रहा है, तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, फ्लड। तो हम चाहे रन ऑफ का डिस्चार्ज निकालें चाहे फ्लड का डिस्चार्ज निकालें, एक ही बात है। तो फिलहाल पहले हम पढ़ेंगे इस स्ट्रीम का, स्ट्रीम की कुछ चीज़ें निकालने ज्ञात करेंगे हम, डेप्थ, वेलोसिटी, डिस्चार्ज। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक में हम क्या पढ़ेंगे, रन ऑफ या फिर फ्लड का डिस्चार्ज। तो शायद आपको समझ में आ गया होगा कि स्ट्रीम क्या चीज़ होती है, इसका हम डिस्चार्ज मेजर करेंगे तो मतलब हम किस चीज़ का डिस्चार्ज मेजर कर रहे हैं, और रन ऑफ में हम डिस्चार्ज जो मेजर कर रहे हैं वो किस चीज़ का कर रहे हैं। फिर से एक बार बता देता हूँ, स्ट्रीम के अंदर क्या है, मान लीजिए कोई नेचुरल प्लेस है और पानी इधर से ऊपर से आया यूँ बह करके, और जो हमारा डाउन मतलब ऐसा इलाका है जहाँ पर क्या है, ग्राउंड लेवल नीचे की तरफ है, सबसे निचला इलाका है, तो पानी ऊपर से नीचे की तरफ ही आएगा। उस इलाके में जाकर के ऑटोमेटिकली नेचुरल चैनल बन गया, ठीक है, या पहले से कोई नदी मौजूद थी तो आसपास के इलाके से पानी उसमें जाएगा, उसमें जाएगा तो उस स्ट्रीम को, उस नदी को हम क्या बोलेंगे, उस चैनल को बोलेंगे हम स्ट्रीम। और उस चैनल में ही हमको काफ़ी सारी चीज़ ज्ञात करने की, उसमें पानी की डेप्थ को कैसे ज्ञात करें हम, उसमें वेलोसिटी को कैसे ज्ञात करें, उसमें डिस्चार्ज को कैसे ज्ञात करते हैं, तो ये सब चीज़ हम देखेंगे इस टॉपिक के अंदर। स्ट्रीम फ्लो मेजरमेंट, स्ट्रीम में जो पानी बह रहा है उसका हमको मेजरमेंट करना है, किन किन चीज़ों का, डेप्थ, वेलोसिटी और डिस्चार्ज का। और रन ऑफ या फ्लड का डिस्चार्ज हम जो मेजर करेंगे उसको अलग तरीके से करते हैं। ये क्या होता है, रन ऑफ या फ्लड वो होता है, मान लीजिए अगर मैं इसी की बात करूं तो यहाँ से पानी का लेवल इस नदी में टॉप लेवल इतना था और ये बढ़ता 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 इतना हो चुका, फिर जो पानी आएगा वो यहाँ से इधर उधर ही तो बहेगा, इधर उधर बह रहा है तो उसकी कुछ ना कुछ डेप्थ होगी। या फिर कहा जाए जैसे शहर में बारिश हो रही है तो सड़कों पर पानी आ गया, तो सड़क कोई चैनल तो नहीं है भाई, बिल्कुल नहीं है चैनल, तो वहाँ पर भी लेकिन बारिश आ गई तो हमें उसका डिस्चार्ज मेजर करना है, किस डिस्चार्ज से पानी बह रहा सड़क के ऊपर, तो उसे हम क्या बोलेंगे, रन ऑफ या फिर फ्लड का डिस्चार्ज। वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक के अंदर। तो पहले मैं आपको बताता हूं स्ट्रीम फ्लो मेजरमेंट। तो स्ट्रीम का मतलब क्या है, हम इसके अंदर किस फ्लो का मेजरमेंट कर रहे हैं, किन चीज़ों का मेजरमेंट कर रहे हैं, वो मैं आपको बता चुका हूं।
डेप्थ का करेंगे, वेलोसिटी का करेंगे और डिस्चार्ज का करेंगे। मैं आपको बता देता हूं पहले कि ये जो वेलोसिटी, डिस्चार्ज और डेप्थ है, इनके केवल आपको मेथड्स के नाम इंपॉर्टेंट हैं। मैं इनकी डिटेल आपको बताऊंगा, आप उन चीज़ों को समझेंगे, उनका डिटेल में इतना लिखना इंपॉर्टेंट नहीं है। और जो भी इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं मैं उन सभी को आपको वन बाय वन बताऊंगा। आप ध्यान रहे, बहुत बड़ा लेंदी टॉपिक है, लेकिन आपको केवल इफेक्टिव नॉलेज लेनी है। इसमें से केवल वही जो इफेक्टिव है हमारे लिए, केवल उतने को आपको समझना है। और जो बता रहा हूँ मोर देन सफिशियंट है, आप बस कॉन्सेंट्रेट रहे। तो स्ट्रीम फ्लो मेजरमेंट में सबसे पहले अपन पढ़ते हैं क्या, डेप्थ, सॉरी सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्टेज मेजरमेंट। अब स्टेज मेजरमेंट क्या होता है, सबसे पहले तो ये पढ़ा है भाई स्टेज क्या होती है। ये देखो, मान लीजिए ऐसे हमारा कोई चैनल है और इस चैनल पे इसका टॉप सरफेस जो लेवल है वो ये है एफएसएल। टॉप जो सरफेस है पानी की वो ये है, कितना भी हो सकता है। आज देख रहा हूं मैं, आज इतना है तो टॉप सरफेस क्या हो गया, ये हो गया। कल देखा कल इतना, तो टॉप सरफेस ये हो गया। टॉप सरफेस से किसी भी चैनल में टॉप पानी के टॉप सरफेस से जो बॉटम है चैनल का, वहां तक की ये जो वर्टिकल डिस्टेंस है ना, ये ये वर्टिकल डिस्टेंस, यही इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम क्या, स्टेज। तो भाई स्टेज क्लियर है, स्टेज क्या होती है, किसी भी चैनल में जो वर्टिकल डिस्टेंस होती है किसके बीच की दूरी, ये है पानी के टॉप सरफेस और बॉटम सरफेस ऑफ चैनल, इन दोनों के बीच की वर्टिकल डिस्टेंस क्या कहलाती है, हमारी स्टेज कहलाती है। अब इस डेप्थ को, इस स्टेज को आप कैसे ज्ञात करोगे, इसके अपने चार मेथड हैं। कौन कौन से मेथड हैं, चार चीजों से ज्ञात करते हैं अपन। तो स्टेज मेजरमेंट में आप एक लाइन लिख लेंगे स्टेज के बारे में, स्टेज क्या होती है। पानी किसी भी चैनल में पानी के टॉप सरफेस व चैनल के बॉटम सरफेस के बीच की वर्टिकल डिस्टेंस स्टेज कहलाती है। क्लियर है बात? इसको निम्न प्रकार ज्ञात किया जाता है। कैसे ज्ञात करते हैं? पहला है हमारा कौन सा, स्टाफ गेज। दूसरा है हमारा वायर गेज। तीसरा है हमारा फ्लोट गेज और चौथा है हमारा बबल गेज। इन चारों को समझते हैं हम वन बाय वन। तो मैं पहले बात करता हूं किसके बारे में, स्टाफ गेज के बारे में। स्टाफ गेज क्या होता है भाई, आपने जो स्टाफ पढ़ा हुआ है ना सर्विंग के अंदर, बस वही है, मार्किंग रहती है। मैंने क्या किया, ये जो पहले से यहाँ पर इस तरह से कोई मेरा चैनल था, उस चैनल को आपने देखा भी होगा बहुत जगह मार्किंग रहती है, यहाँ पे साइड में पेंट किया हुआ होता है और वहाँ मार्क किया होता है, एक फुट, दो फुट, तीन फुट, चार फुट, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस।
ये क्या कहलाता है हमारा, ये कहलाता है स्टाफ गेज। तो पानी आया इसके अंदर, इतना आया, हमने देख लिया भाई कितना है, पाँच फीट पानी है, सिंपल सी बात है। तो ये होता है हमारा स्टाफ गेज, ठीक है। या फिर या तो ये टेम्पररी भी हो सकता है, परमानेंट भी हो सकता है। ये तो परमानेंट है, ये ऐसा कैसा बना लिखा रहेगा। और टेम्पररी कौन सा होता है, टेम्पररी वो होता है जिसमें हमने क्या किया, एक अलग से हमने एक स्टाफ लेकर के और फिर उसको हमने यूँ छोड़ दिया। हमारे पास सर्वेइंग वाला स्टाफ था, हमने उसको देखा यहाँ डाल करके, यहाँ पर हम खड़े हैं, यहाँ पर डाल कर देखा तो उसमें साढ़े चार या पाँच फीट तक पानी आ रहा है, तो पाँच फीट है, वो टेम्पररी है। तो स्टाफ गेज क्लियर है भाई क्या होता है। उसके बाद बात आती है हमारे वायर गेज की। तो वायर गेज क्या होता है, हम क्या करेंगे, हम टॉप सरफेस से, अब क्या है, ऐसी जगह है कि बहुत नीचे है, अब जो हमारी नदी या नहर है कहाँ पर उसका ग्राउंड लेवल बहुत नीचे, मतलब हम कहाँ पर खड़े हैं, हम यहाँ खड़े हैं ब्रिज पे, हम यहाँ खड़े हैं और ये नदी बहुत नीचे बह रही है। अब इसका कैसे ज्ञात करें, यहाँ स्टाफ तो हम डाल नहीं सकते और ना ही ये पहले से ये स्टाफ गेज बना हुआ है, ना ही हम इसमें स्टाफ डाल सकते हैं। ऐसी जगह हम क्या करें, ऐसी जगह हम क्या करते हैं, ऊपर से हमने एक वायर को डाला, कुछ पत्थर वगैरह कुछ भी चीज़ बांध करके, कोई भी वेट बांध करके हमने डाला और फिर हमने क्या किया, उसका पैंदा देख लिया वायर को डाल करके, इसका हमने टॉप देख लिया वायर को डाल करके, और उन दोनों के बीच की डिस्टेंस हम देख लेंगे बाहर ला करके। तो वो कौन सा हमारा वायर गेज। तो इनके केवल कॉन्सेप्ट समझने आपको कौन कौन से होते हैं। आपको पूछेगा जैसे क्वेश्चन में फ्लोट गेज से क्या ज्ञात करते हैं, चार ऑप्शन मिलेंगे, स्टेज, वेलोसिटी, डिस्चार्ज, ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं। तो क्या ज्ञात करते हैं फ्लोट गेज से, हम स्टेज को मेजर करते हैं, चैनल की या स्ट्रीम की स्टेज को मेजर करते हैं। तो अब मैं तीसरा बताता हूं आपको फ्लोट गेज क्या होता है। फ्लोट गेज जो है, फ्लोट गेज जो है ये क्या होता है भाई, क्या करते हैं, ये नदी है, स्ट्रीम है ये, इसके साइड में हमने एक चैनल बनाया, यूं हल्का सा पाइप टाइप का दे दिया स्ट्रक्चर, और साइड में हमने एक कुआं बना रखा है। ये कैसा भाई, इसमें पानी बहता रहेगा, चल रहा है ऐसे, कुआं बना दिया साइड में। अब या फिर <clears throat> इस कुएं के अंदर पानी आएगा, जितना इसमें लेवल है उतना ही तो इसमें रहेगा। क्यों? अरे भाई एनर्जी तो इक्वल रहेगी दोनों के अंदर। कब तक पानी जाएगा इसके अंदर? जब तक दोनों का लेवल बराबर ना हो जाए। जितना पानी इसमें उतना इसमें रहेगा। और इसमें क्या है, एक फ्लोट पड़ा रहता है। फ्लोट का मतलब मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी, फ्लोट क्या होता है, बहुत एक हल्की सी चीज़ रहती है। तो यहाँ पर मार्किंग रहती है वन टू थ्री फोर ऐसे करके फ्लोट वगैरह रहता है यहाँ पर। तो अपन क्या होगा, जैसे जैसे पानी के लेवल इसमें चेंज होगा, इसमें फ्लोट भी ऊपर नीचे यूँ हिलेगा। एक हल्की सी बॉल मान लो आप प्लास्टिक की, वो भी ऊपर नीचे होगी, हम देख लेंगे भाई यहाँ पर कितना इसका लेवल हो चुका है पानी का। तो ये क्या, ये स्टिल वाटर, इसके अंदर पानी कैसा है, स्थिर है, पानी आएगा लेकिन इसके अंदर रुका रहेगा। इसमें क्या है, पानी बहता रहेगा, लेकिन डेप्थ तो बता ही रहा है ये। तो ये जो है, ये कौन सा है हमारा फ्लोट गेज, और इसका सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जनरली इसी को यूज़ करते हैं फ्लोट गेज को सब लोग, कोई बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल है और बहुत ही इफेक्टिव है, इसको कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं कोई दिक्कत। तो ये हमारा फ्लोट गेज जो है ये क्या है, मोस्टली यूज्ड। तो ये क्लियर है float gauge. Now next bubble gauge. तो बबल गेज क्या होता है हमारा? बबल गेज <clears throat> इसमें क्या करते हैं, ये हमारा यहाँ से हमने एक पंप है हमारे पास, एयर पंप, और उस पंप के द्वारा हमने बिल्कुल बॉटम पे एक पाइप छोड़ दिया। अभी जो पाइप है, इस पाइप के थ्रू हम पंप के थ्रू क्या करते हैं, इसमें एयर को रिलीज करते हैं। जब आप एयर को रिलीज करोगे, एयर छोड़ोगे, तो एयर क्या होगी, यहाँ से बबल्स उठेंगे यूँ और कहाँ आएँगे, ऊपर पहुँचेंगे टॉप सरफेस पे। हमने एयर छोड़ी कितनी बजे, फिक्स 12 बजे, और बबल्स को यहाँ से यहाँ तक आने में समय लगा, कितना लगा, कितना भी समय लगा, बारह बज के और <clears throat> तीस सेकंड में ये ऊपर आ गया। ठीक है, मतलब क्या है इसका, इसका मतलब ये है हम जो भेज रहे थे एयर, उसकी हमें क्या मालूम है, वेलोसिटी मालूम है पहले से, टाइम आपको पता चल गया, किसका टाइम, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने का। तो अब आप एक चीज़ जानते हो ना, चाल बराबर दूरी बटे समय, velocity is equals to distance upon time. आपको क्या चाहिए, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस चाहिए, तो डिस्टेंस क्या हो गया, वेलोसिटी इनटू में टाइम। इस तरह से अपन निकालते हैं। तो अपनी डिस्टेंस बराबर वेलोसिटी इनटू टाइम आ चुका है, तो इस तरह से हम क्या निकालेंगे, इसकी डिस्टेंस निकाल लेंगे। लेकिन आप एक बात बताओ, क्या ये एक्यूरेट मेथड है? बिल्कुल नहीं है, एग्जैक्ट मेथड नहीं है, ये अप्रॉक्सीमेट आइडिया देता है। ये मेथड सही नहीं है, इसका यूज़ भी नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं भाई? बबल्स जो जनरेट होंगे ज़रूरी थोड़ी है यहाँ से बिल्कुल यूँ सीधे आ रहे हैं। डिस्टेंस तो मैंने बताया आपको वर्टिकल डिस्टेंस होती है। बबल्स यूँ गए, उसके बाद में थोड़ी देर इधर से कोई बहाव आया, वो और आगे चले गए हॉरिजॉन्टल, फिर ऊपर उठ रहे हैं धीरे धीरे, यूँ घूम रहे हैं, तो कोई डिस्टेंस कोई प्रॉपर थोड़ी टाइम अपन को प्रॉपर मिल ही नहीं पाएगा कि नीचे से ऊपर तक वर्टिकल आने में कितना टाइम लगा, ये तो हम एग्जैक्टली कैलकुलेट कर ही नहीं पा रहे। तो ये जो मेथड है it's not a perfect method, इसका यूज़ इतना नहीं करते। तो मैं आपको बता चुका हूँ चारों के बारे में, स्टेज मेजरमेंट क्या होता है, क्वेश्चंस कैसे बनेंगे, दो तरह के क्वेश्चन बनेंगे। पहला क्वेश्चन तो इससे ये बनेगा, <clears throat> सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज्ड मेथड कौन सा है स्टेज मेजरमेंट के लिए, वो कौन सा है हमारा फ्लोट गेज। और दूसरा क्वेश्चन बनता है क्या इन चारों में से किसी का भी नाम दे देगा, आपको बोल देगा वायर गेज से कैलकुलेट किया जाता है, क्या चार ऑप्शन मिलेंगे, स्टेज ज्ञात करते हैं अपन, पानी की विड्थ ज्ञात करते हैं, या फिर पानी की वेलोसिटी, या फिर पानी की डिस्चार्ज। तो आपको मैंने बता दिया। तो स्टेज मेजरमेंट हम कर चुके हैं। सेकंड हम देखते हैं क्या, वेलोसिटी मेजरमेंट। इसमें केवल एक ही लाइन लिखनी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। वेलोसिटी मेजरमेंट हम किससे करते हैं? स्ट्रीम फ्लो की वेलोसिटी का, स्ट्रीम की वेलोसिटी का या चैनल की वेलोसिटी का मेजर करते हैं करंट मीटर की सहायता से। करंट मीटर एक इंस्ट्रूमेंट है, उसकी सहायता से अपन ज्ञात करते हैं। वही फॉर्मूला है सबके अंदर, चाल बराबर दूरी बटे समय। दूरी पता चल जाए, समय पता चल जाए तो हम चाल निकाल सकते हैं। दूरी निकालनी तो चाल इंटू समय, कुछ भी करो आप। करंट मीटर की सहायता से अपन क्या ज्ञात करते हैं भाई? वेलोसिटी बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। करंट मीटर की सहायता से हम क्या ज्ञात करते हैं? वेलोसिटी को मेजर करते हैं। कैसा प्रिंसिपल होता है ये? एक क्या है एक्चुअल में, नीचे एक बोट लगी रहती है। बोट एक हम बोट बनाते हैं, नाव बनाते हैं हल्की सी लकड़ी की या किसी और मटेरियल की जो फ्लोट कर सके। उसके नीचे हम क्या है, एक मोटर की तरह एक स्ट्रक्चर तक फिट कर देते हैं। छोटी छोटी मोटर होती है ना, वो गोल गोल घूमती तेज़ तेज़ सेल से, उन मोटर को हमने नीचे फिट कर दिया। उस मोटर में क्या है, पंखे लगे हुए हैं, दो तीन पंखड़ियाँ लगी हुई है। उस तरीके का स्ट्रक्चर होता है हमारा करंट मीटर, ठीक है। तो हम पंखों की जो स्पीड है उसको पहले से ही हम क्या करते हैं, स्टैंडर्डाइज करते हैं। स्टैंडर्डाइज का मतलब क्या होता है, हमने भाई उसकी स्पीड को हम देख रहे हैं और हम उस स्पीड को हमने क्या किया, पानी में उत, हम आर पहले से हमने उस मोटर की स्पीड हम चेक कर रहे हैं, ये तार लगा दिए हमने और यहाँ पर क्या डिजिटल मीटर के अंदर उनकी स्पीड आ रही है आरपीएम में, कितने आरपीएम से मोटर ये घूम रही है, पंखड़ियाँ लगी हुई है इसके अंदर, ठीक है, इतने आरपीएम से घूम रही है। इसको हम मोटर को हमने किसमें डाल दिया, पानी में डाल दिया, पानी में डाल दिया हमने। और फिर हम इसकी देख रहे हैं, पानी को हम बहा करके देख रहे हैं, पानी की स्पीड कितनी है, पानी की स्पीड है 500, तो इसकी पानी की स्पीड जितनी भी है मीटर पर सेकंड में निकालेंगे हम, पानी की स्पीड इतनी है तो इतना आरपीएम, आरपीएम इसके अंदर हमको प्राप्त हो। भाई जैसे जैसे पानी बहेगा तो ये घूमेंगी, ये घूमेंगी तो क्या आ जाएगी इनकी आरपीएम आ जाएगी। तो हम पहले तो हम चेक करते हैं, चेक किया हमने तो हम क्या देख रहे हैं, इतने वेलोसिटी पर पानी की वेलोसिटी हम खुद फिक्स कर रहे हैं। हमने पानी को मूव करवाया, पहले हम प्रैक्टिकली तो कर रहे हैं, तो हमने पानी को मूव करवाया कितनी स्पीड से, एक मीटर पर सेकंड। फिर हमने देखा उस एक मीटर पर सेकंड के लिए उसकी जो स्पीड है वो कितनी है आरपीएम के अंदर। हमने देखा भाई एक मीटर पर सेकंड था तो कितना था ये, ढाई सौ आरपीएम, ठीक है। फिर हमने इसकी पानी की स्पीड करी दो मीटर पर सेकंड, फिर देखा तीन मीटर। तो ऐसे हमने ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकली ज्ञात कर ली। तो आपने किस चीज़ को अपनी तरफ से चेंज करते रहे आप, वेलोसिटी को, क्यों आप प्रैक्टिकल कर रहे हो। और आप क्या चीज़ देखते गए, आरपीएम, कि कितने आरपीएम इस वेलोसिटी पर हमको प्राप्त हो रहे हैं। अब आप क्या करोगे, आप यहाँ से ये जो हमारा स्ट्रक्चर है जो मैंने बनाया है बोट, बोट के लिए जो मैंने बनाया है, उसको हम क्या है किसी बोट के नीचे फिक्स कर देंगे। कोई हमने एक बोट बना दी हल्की फुल्की, उसके नीचे हमने इस मोटर को फिक्स कर दिया।
अब उस बोट को हमने छोड़ दिया पानी में, कौन से पानी में, जो एक्चुअल है, जिस भी स्ट्रीम की हमको क्या निकालनी है, वेलोसिटी। आपने उस बोट को उसमें छोड़ दिया। अब वो, वो पानी के बहाव से क्या होगा, वो घूमेगी, वो घूमेगी तो आरपीएम हमको नोट हो जाएँगे। तो देखो पहले जो हमने किया था स्टैंडर्डाइजेशन, तो उसमें हमने क्या किया था, वेलोसिटी हमारी तरफ से फिक्स करी थी और हम आरपीएम को नोट कर रहे थे। अब हमें क्या प्राप्त हो रहा है, हमें वेलोसिटी तो ज्ञात करनी है, एक्चुअल में हमें वेलोसिटी ज्ञात करनी है, और लेकिन हमें क्या प्राप्त हो रहा है, आरपीएम। तो आपने देखा भाई कि पानी के अंदर बोट को छोड़ दिया और कितना आरपीएम प्राप्त हुआ आपको, आपको 250 आरपीएम प्राप्त हुआ। तो आपको ऑटोमेटिकली माइंड में क्या आएगा कि कितनी वेलोसिटी है, 1 मीटर पर सेकंड, क्योंकि ये चीज़ हम पहले ही देख चुके थे प्रैक्टिकल करके। तो ये होता है स्टैंडर्डाइजेशन करना, और इस तरह से हम ज्ञात करते हैं। तो ये हमारा इंस्ट्रूमेंट है वेलोसिटी मेजरमेंट के लिए, उसका नाम क्या है, current meter. Most important question है कि करंट मीटर के द्वारा क्या किया जाता है या फिर वेलोसिटी को मेजर कैसे करते हैं। अब हम तीसरा देखते हैं डिस्चार्ज का मेजरमेंट कैसे करते हैं, उसके कौन-कौन से मेथड होते हैं, उसके मेथड्स को देखते हैं हम। तो तीसरा हमारा डिस्चार्ज मेजरमेंट। तो डिस्चार्ज मेजरमेंट हम कैसे करते हैं, इसके मेथड अपने दो मेथड्स हैं। मेथड्स के नाम इंपॉर्टेंट, इनके बारे में बता तो दूँगा आपको। पहला है डायरेक्ट मेथड्स और दूसरा है इनडायरेक्ट। डायरेक्ट मेथड में हमारे जो मेथड है वो है हमारे एरिया वेलोसिटी मेथड, दूसरा है हमारा डाइल्यूशन मेथड, तीसरा है हमारा मूविंग बोट मेथड, चौथा है हमारा अल्ट्रासोनिक मेथड और पांचवा है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मेथड। इनडायरेक्ट मेथड में हमारे कौन-कौन से, पहला है स्लोप एरिया मेथड और दूसरा है डिस्चार्ज मेजरिंग स्ट्रक्चर। उनको बनाकर याद, जैसे कि वियर हुआ या फिर नॉच हुआ। क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखो, दो प्रकार के मेथड हैं हमारे। एक तो है डायरेक्ट मेथड, जिनके द्वारा डायरेक्टली हम डिस्चार्ज को मेजर कर सकते हैं। इनडायरेक्ट मेथड में क्या है, हम किसी इक्वेशन का यूज़ करते हैं तब जाकर के हम इसको यूज़ कर पाएंगे। मतलब डायरेक्टली आप किसी इंस्ट्रूमेंट की सहायता से नहीं ज्ञात कर सकते कि भाई डिस्चार्ज बराबर एरिया इंटू वेलोसिटी, तो आपने एरिया निकाल दिया, वेलोसिटी निकाल दिया और उसको ज्ञात कर दिया डायरेक्टली। ऐसे नहीं कर सकते अपने इसके अंदर। तो हम क्या है, मैं आपको बताता हूँ किस तरह से निकालोगे आप। Q बराबर area into velocity, velocity into area. आपको वेलोसिटी पता है, एरिया पता है, तो आप डिस्चार्ज निकाल दोगे, ठीक है। तो आपको एरिया तो पता ही रहता है, क्या निकालना है आपको मेनली वेलोसिटी। इन मेथड के अंदर हम इसी चीज़ का यूज़ करेंगे, इन चारों मेथड में हम इसका यूज़ करके निकाल लेंगे। तो एरिया वेलोसिटी मेथड में भी ऐसे करते हैं। डाइल्यूशन मेथड क्या होता है, ये दो मेथड इंपॉर्टेंट है वैसे, एरिया वेलोसिटी मेथड और स्लोप एरिया मेथड। इनसे क्वेश्चन क्या पूछता है, इनसे क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि भाई so slope area method of discharge measurement is, slope area method जो है डिस्चार्ज मेजरमेंट का कौन सा होता है। ऑप्शन मिलेंगे आपको ऐसे ए बी सी और D. Direct method, indirect method, empirical method, theoretical method. तो स्लोप एरिया मेथड कौन सा है हमारा, इनडायरेक्ट मेथड। पूछता है आपसे एरिया वेलोसिटी मेथड, ये कौन सा मेथड है, डायरेक्ट मेथड। तो ऐसा क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर, इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं बनता, केवल इतना ही पूछेगा, इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा। एक चीज़ और पूछ सकता है, उसको हम नोट में लिखेंगे कि स्लोप एरिया मेथड में किस चीज़ का यूज़ करते हैं। देखो भाई, दूसरा क्या है, डाइल्यूशन मेथड। मैं इनको थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ। डाइल्यूशन मेथड क्या होता है, इसमें हम डाइल्यूट करते हैं किसी चीज़ को, किसी घुलनशील चीज़ को हम इसमें डाइल्यूट करते हैं। कैसे डाइल्यूट, मतलब घोल देते हैं। ये नदी बह रही है, मेरे को इसका डिस्चार्ज निकला, निकालना है इंस्टेंटली, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैंने क्या किया, एक, अ, इंक को डाल दिया यहाँ से, ठीक है।
चलो पहले मैं आपको इस, इसको छोड़ो, आप मैं आपको मूविंग बोट बताता हूँ, ठीक है, मूविंग बोट, क्योंकि इसके बाद में आपको ज़्यादा समझ में आ गए। मूविंग बोट मेथड में मेरे से क्या करते हैं इसके अंदर हम कागज़ की मैंने एक नाव बनाई या फिर एक फ्लोटिंग मटेरियल की मैंने नाव बनाई, नाव बना करके मैं यहाँ पर खड़ा हूँ और इस ए पॉइंट पर मैंने इस नाव को पानी में छोड़ दिया। जब आपने इस नाव को पानी में छोड़ दिया, फिर आप क्या है वहाँ पर बी पॉइंट आपने फिक्स कर लिया, 10 मीटर दूरी पे, 12 मीटर, कितने मीटर दूरी पे आपने बी पॉइंट फिक्स कर लिया। तो आपने नाव को छोड़ा यहाँ से 12 बजे। अब ये जो नाव है यूँ बहते पानी के साथ साथ आगे जाएगी और वो बी पॉइंट पर, हमारा ए पॉइंट है ये और ये बी पॉइंट है, यहाँ से यहाँ पर जो नाव पहुँची हमारी, ये मैंने 12 बजे यहाँ से निकली थी और यहाँ पहुँची है बारह बज के और तीस सेकंड पे, ठीक है, बारह बज के तीस सेकंड पर पहुँच, पहुँच गई ये नाव यहाँ पे। यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमको पहले से पता थी 10 मीटर। तो आपको क्या क्या पता है, वेलोसिटी पता है, टाइम पता है, क्या निकालना है, डिस्चार्ज। तो आप वेलोसिटी, आप सॉरी, आपको डिस्टेंस पता है और टाइम पता है, क्या निकालना है, डिस्चार्ज। डिस्चार्ज क्या होता है, क्यू, क्यू बराबर एरिया इंटू वेलोसिटी। ए तो पहले से ही मालूम था, और वेलोसिटी क्या होता है, डेप्थ अपॉन में टाइम, चाल बराबर दूरी बटे समय। अब देखो आपको दूरी पता है, समय पता है, एरिया पता है, क्या निकाल लोगे, वेलोसिटी। इस तरह से निकालते हैं। तो ये मेथड सही था क्या? बिल्कुल नहीं था सही। क्यों सही नहीं था? भाई कागज़ की नाव, पानी चल रहा है, पानी के साथ साथ नाव यूँ जा कर के यूँ आ गई, आगे से करंट आई, वो फिर से नाव पीछे आ गई। अब ये तो वहाँ पर पहुँच रही शाम को, केवल 10 मीटर दूरी पर शाम को पहुँच रही है। तो क्या ये दूरी हम इसमें टाइम इतना लेंगे कि 4 घंटे में पहुँची 10 मीटर? बिल्कुल नहीं, इसलिए वाला मेथड इतना सही नहीं है। वेव्स के साथ किस पर प्रभाव पड़ेगा, हमारी जो नाव है उस पर प्रभाव पड़ेगा, इसलिए ये वाला मेथड इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब बात करते हैं हम डाइल्यूशन मेथड की। तो डाइल्यूशन मेथड इसकी तुलना में, मूविंग बोट मेथड की तुलना में डाइल्यूशन मेथड थोड़ा सा रिलायबल होता है, विश्वसनीय होता है। क्यों होता है? देखो भाई, इसमें क्या करते हैं, इसमें हमने इंक डाल दी, इंक। दूसरी बात और बताता हूँ आपको, ये थोड़ी सी एक एक्स्ट्रा नॉलेज कि जो डेप्थ के अकॉर्डिंग अगर मैं वो वेलोसिटी का वो बताता हूँ आपको, डिस्ट्रीब्यूशन तो ऐसे होता है, किसमें, रिवर के केस में, ओपन चैनल फ्लो में। ओपन चैनल फ्लो में ऐसे होता है, क्लोज्ड पाइप फ्लो में वेलोसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन होता है कैसा, ऐसा होता है पैराबोला, ठीक। मतलब बॉटम पर अगर क्लोज्ड पाइप है ना, कोई गोल पाइप है या फिर चौकोर क्लोज्ड है, बिल्कुल क्लोज्ड पाइप से अगर पानी का फ्लो हो रहा है तो जो ऊपर नीचे की सरफेस है वहाँ पर वेलोसिटी होती है जीरो, और जैसे जैसे हम सेंटर पर पहुँचते हैं वेलोसिटी बढ़ती जाती है और बिल्कुल सेंटर पर वेलोसिटी क्या होती है, मैक्सिमम। ये मैं एक एक्स्ट्रा चीज़ बता रहा हूँ बस आपको, देख लो इसको, समझ लो एक बार, कोई पूछे तो आप बता सको। देखो भाई, क्लोज्ड पाइप जो होता है ना, उसमें वेलोसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है, पैराबोला।
टॉप और बॉटम पर जीरो होती है किनारों पर, और बिल्कुल सेंटर पर बढ़ते जाते हैं तो धीरे धीरे वेलोसिटी बढ़ती जाती है, और सेंटर पर क्या होती है, मैक्सिमम। ये क्लोज्ड पाइप फ्लो की बात है, सीपीएफ की। अगर मैं ओपन चैनल फ्लो की बात करता हूँ, जैसे रिवर, तो वहाँ पर वेलोसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन कुछ ऐसा होता है, आपको दिख रहा है। बॉटम पर क्या है, जीरो, फिर धीरे धीरे बढ़ने लगी पैराबोलिकली। क्या सेंटर पर बढ़ रही है ये? बिल्कुल नहीं, सेंटर तो भाई ये है, सेंटर तो ये है, सेंटर से ऊपर या नीचे कहीं पर भी zero point five double seven, zero point five double seven D, total depth का पॉइंट फाइव डबल सेवन थोड़ा सा नीचे रहता है, ये थोड़ा सा सेंटर से क्या है, नीचे रहता है। मेरा कहने का मतलब इतना सा है कि ये सेंटर पर मैक्सिमम नहीं होती, कहाँ पर मैक्सिमम होती है, point five double seven D, इतनी डेप्थ पर, जो टोटल डेप्थ है उसके point five double seven D, मतलब सेंटर से थोड़ा सा नीचे रहेगा ये, थोड़ा सा इस तरह से है। ये हमारा सेंटर है, सेंटर, सेंटर पर वेलोसिटी कम है इसकी तुलना में, कितने पर ज़्यादा है ये, point five double seven D पर। तो टॉप पर वेलोसिटी जीरो है क्या यहाँ पे? बिल्कुल नहीं है। और हम नाव को कहाँ पर बहा रहे हैं, टॉप पर बहा रहे हैं, तो टॉप पर ये वेलोसिटी हमें एक्चुअल वेलोसिटी थोड़ी प्राप्त हुई है, ये तो एवरेज भी नहीं है, ये वेलोसिटी तो अलग ही वेलोसिटी है, ना तो ये एवरेज है, ना ही एक्चुअल है, ना ही मैक्सिमम है। तो इस वेलोसिटी से हाँ ये वाली वेलोसिटी हमको प्राप्त हुई है, जो हम टॉप पर बहा रहे हैं तो हमें कौन सी वेलोसिटी प्राप्त हुई है, टॉप सरफेस वाली। अब डाइल्यूशन मेथड में क्या करते हैं हम, हमने इंक डाली, आपने ऊपर से इंक या कलर डाल दिया, रंग डाल दिया, रंग नीचे जाएगा और नीचे भी जा रहा है वो और पानी आगे बह रहा है, तो लगभग यहाँ पर पहुँचे। अब आपने यहाँ पर डाला पानी और दूसरा पॉइंट क्या है, दस मीटर दूरी पर है। जैसे ही आपने यहाँ पर रंग डाला तो वो रंग तो आपको दिखेगा बहता हुआ, वो रंग जैसे ही वहाँ पहुँचेगा और रंग कहाँ पर जा चुका है, अंदर ही जाएगा, ऊपर तो बहेगा नहीं सरफेस पे, अंदर जाएगा। और वो रंग जैसे ही वहाँ पर पहुँचेगा हम क्या निकाल लेंगे, उसका पहुँचने का टाइम। आपको डिस्टेंस पता है, टाइम पता है, आप क्या निकालोगे इसकी सहायता से, वेलोसिटी। और अगर और एरिया आपको पहले से मालूम है तो आप क्या निकालोगे, डिस्चार्ज बराबर एरिया इनटू वेलोसिटी आप ज्ञात कर लोगे। तो इस तरह से हम ज्ञात करेंगे किस चीज़ को, डाइल्यूशन मेथड से। तो डाइल्यूशन मेथड जो है quite important than area velocity method, sorry moving boat method. तीसरा अल्ट्रासोनिक मेथड, इसमें क्या करते हैं, इसमें भी हम क्या निकालते हैं, रेज की सहायता से, उनके रेज की सहायता से हम, हमारा ये नदी है इसके अंदर हम क्या करते हैं, यहाँ से हम अल्ट्रासाउंड मतलब रेज को आ, भेजते हैं, दूसरे वहाँ डिटेक्शन लगा रहता है, तो उसके जो वेलोसिटी है, जो हम जिस स्पीड से हमने यहाँ से किरणें भेजी हैं, तो वहाँ पर जितनी एनर्जी का लॉस हो रहा है उसके आधार पर हम उसकी स्पीड निकालते हैं कि पानी की स्पीड कितनी है। बस स्पीड पता चल जाए, मतलब वेलोसिटी पता चल गई हमें, वेलोसिटी पता चलती है, हम उसका एरिया से मल्टीप्लाई करके क्या निकालते हैं, डिस्चार्ज। तो ये हमारे मेथड होते हैं, ये सारे डायरेक्ट मेथड कहलाते हैं। और ये हमारे कौन से, indirect method. Slope area method के अंदर भी इस तरह से ही करते हैं, जो कंप्लीट एरिया है ना उसको इस तरह से डिवाइड कर दिया जाता है।
और उन छोटे छोटे एरियाज के फिर हम डिस्चार्ज निकालते हैं, सबको ऐड करते हैं। तो ये दोनों मेथड जो हैं, स्टार्टिंग के जो मैंने स्टार लगाया ना, ये और ये, ये दोनों मेथड कॉम्प्रहेंसिव मेथड है, मतलब इन पर सब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है बड़े बड़े, इसके अंदर ऐसे क्वेश्चंस नहीं बनते। और दूसरा क्या इनडायरेक्ट मेथड में डिस्चार्ज मेजरिंग स्ट्रक्चर, वियर या नॉच की सहायता से हम क्या ज्ञात करते हैं, डिस्चार्ज को ज्ञात करते हैं। तो इन एक क्वेश्चन तो ये फिक्स स्टार इसलिए लगाया मैंने, आपसे केवल इन दोनों के बारे में ज़्यादातर पूछेगा कि स्लोप एरिया मेथड कौन सा है, डायरेक्ट है, इनडायरेक्ट है, एम्पेरिकल है। एक चीज़ और होती है कि स्लोप एरिया मेथड में हम किस चीज़ का यूज़ करते हैं, जो पुराने जो पास्ट वाटर मार्क हैं, वाटर मार्क का मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा ये चैनल बना हुआ है तो पानी इसमें आज इतना बह रहा है, लेकिन आपने देखा होगा यहाँ पर या यहाँ पर इससे ऊपर कहीं ना कहीं पर लाइन बनी रहती है साइड में, यूँ घास की या फिर थोड़े झाग की सी लाइन बनी रहती है। मतलब हमको समझ में आता है कि पानी जो है पहले यहाँ तक तो आया ही आया है, ठीक है, पानी नीचे बह रहा है लेकिन वहाँ पर एक लाइन सी बनी रहती है, तो हम समझ जाते हैं कि पानी यहाँ तक आया था, कल परसों पहले या एक महीने पहले यहाँ तक पानी चढ़ा है, इससे ऊपर पानी नहीं गया। उनको क्या बोलते हैं हम, उनको बोलते हैं वाटर मार्क, पानी की निशान। तो कौन से पास्ट, पहले के। तो पास्ट वाटर मार्क का यूज किसमें करते हैं अपन, तो इसको आप एक नोट लगा, नोट में लिख देंगे, नीचे नोट, यहाँ पर नोट लिखेंगे, नोट में क्या लिखेंगे, स्लोप एरिया मेथड में पास्ट वाटरमार्क का यूज किया जाता है। इसको आपने उतार ही लिया होगा। स्लोप एरिया मेथड में पास्ट वाटरमार्क का यूज किया जाता है। तो ये था हमारा complete topic stream flow measurement. अब हम बात करेंगे किसकी, रन ऑफ या फ्लड मेजरमेंट, रन ऑफ या फ्लड डिस्चार्ज, रन ऑफ या फ्लड डिस्चार्ज मेजरमेंट। तो रन ऑफ या फ्लड डिस्चार्ज मेजरमेंट की अगर मैं बात करता हूँ, सब इसके तीन मेथड है हमारे। जो पहला मेथड है, जो पहला मेथड है इसमें अपन को केवल डिस्चार्ज मेजर करना है, रन ऑफ के बारे में आपको बता चुका हूँ। सबसे पहला जो मेथड है वो है हमारा कौन सा, रेशनल फॉर्मूला। तो रेशनल फॉर्मूला क्या कहता है, सबसे पहला पहला है हमारा रेशनल फॉर्मूला। तो हम रेशनल फॉर्मूले की बात करते हैं। एक फॉर्मूला है, उसकी सहायता से अपन डायरेक्टली डिस्चार्ज को मेजर कर सकते हैं। फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इस पर न्यूमेरिकल बनते हैं इसलिए। तो फॉर्मूला हमारा Q P is equals to One upon thirty six K dot P C dot A. Important important चीज़ें क्या हैं उनको मैं बता देता हूँ। इसमें जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये जो हम डिस्चार्ज जो मेजर होके आएगा वो किसमें आएगा, मीटर क्यूब पर सेकंड में, पीसी सेंटीमीटर पर, और एरिया किसमें है ये, हेक्टेयर में। तो हम इस तरह से इस पूरे पूरे फॉर्मूले की सहायता से हम क्या निकालते हैं, डिस्चार्ज। भाई ध्यान रहे एरिया किसमें है, हेक्टेयर में है, और डिस्चार्ज किसमें निकलेगा, मीटर क्यूब पर सेकंड में, क्योंकि आगे कुछ फॉर्मूले हैं जिनके अंदर एरिया किसमें होगा हमारा, किलोमीटर स्क्वायर के अंदर होगा। एक हेक्टेयर तो आप जानते हो ना, one hectare is equal to ten thousand metre square, ये होता है हेक्टेयर। यहाँ पर पीसी क्या है, के क्या है, ए क्या है, वो मैं लिख देता हूँ। यहाँ पर के जो है ये हमारा रन ऑफ कॉफिशिएंट बोलते हैं जनरली इसको, और ये रेशो होता है किसका, रन ऑफ अपॉन रेनफॉल का। यहाँ पर पीसी क्या है, पीसी है क्रिटिकल रेनफॉल, और ए क्या है, ए है कैचमेंट एरिया इन हेक्टेयर। तो देखो भाई पीसी को देखो आप, यहाँ पर पीसी के बारे में बताता हूं मैं आपको। क्रिटिकल रेनफॉल क्या है, क्रिटिकल रेनफॉल क्या होती है? पहली बात तो ये जो फॉर्मूला है ना, it is applicable only for critical rainfall, ये केवल क्रिटिकल रेनफॉल के लिए एप्लीकेबल होता है। तो पहले हम समझते हैं कि क्रिटिकल रेनफॉल होती क्या है। भाई 12 बजे बारिश स्टार्ट हुई, ये हमारा कंप्लीट कैचमेंट एरिया है। इतने एरिए से इस चैनल को पानी मिल रहा है, ये मैं आपको बता चुका हूँ बहुत बार। ये हमारा चैनल है, यहाँ से छोटी-छोटी स्ट्रीम के रूप में पानी ऊपर से आएगा और किसको मिलेगा, इस चैनल को मिलेगा, इस चैनल में पानी बहेगा। मतलब इस चैनल को पानी कितने एरिया से मिल रहा है, इतने एरिया से मिल रहा है। मैं डिस्चार्ज कहाँ मेजर कर रहा हूँ, इस पॉइंट पर, इसको हम आउटलेट पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। तो देखो भाई, जैसे ही बारिश हुई 12 बजे तो पानी तो चारों तरफ गिरा है, लेकिन हम मेजरमेंट कहाँ कर रहे हैं? तसल्ली समझ आए इस चीज़ को, ये आगे भी हाइड्रोग्राफ में काम आएगी, तो मैं फिर से आपको समझाऊंगा, इसको प्रैक्टिकली लेके चलें। मैं यहाँ पर खड़ा होकर के डिस्चार्ज मेजर कर रहा हूँ। पानी इसमें एक बिल्कुल पानी नहीं था पहले नदी में, जैसे ही बारिश हुई तो इस पॉइंट पर पानी की डेप्थ कितनी होगी, बहुत कम होगी, थोड़ी सी तो होगी पानी की डेप्थ। उसके बाद में क्योंकि पानी कहाँ का आ रहा है, यहाँ पर केवल इतने से थोड़े से एरिया का आ पाएगा, क्योंकि बारिश अभी स्टार्ट ही तो हुई है, इतने से एरिया का पानी यहाँ पर पहुँचा था। लेकिन पानी तो पूरे में ही हो रहा है, बारिश तो पूरे में हो रही है, लेकिन पानी यहाँ पर कितने का पहुंचा, केवल इतने एरिया। और 12 से हमने देखा 10 मिनट बाद, 10 मिनट बाद इसकी डेप्थ बढ़ी। क्यों बढ़ी? क्योंकि इतने एरिया का पानी यहाँ पर पहुंच चुका है। बात समझ में आई? बारह बज के बीस मिनट पे देखा डेप्थ और बढ़ी, कितनी बढ़ी कि पानी जो है इतने एरिया का पहुंच रहा है यहाँ पे। ऐसे हम देखते जा रहे हैं और हमने देखा एक बजे जो है डेप्थ पानी की क्या हो गई, मैक्सिमम हो गई। क्यों? क्योंकि उस टाइम कंप्लीट एरिया का पानी यहाँ पर पहुंच रहा है। तो दूरस्थ बिंदु हमारा कौन सा, मान सबसे दूरस्थ बिंदु है ये, ये वाला पानी, मतलब ये वाला जो पानी है, ये बारिश तो बारिश हो रही है, लेकिन ये यहाँ कब पहुंच रहा है, ये पहुंच रहा है एक बजे। तो यहाँ पर डेप्थ कब मैक्सिमम होगी, एक बजे डेप्थ मैक्सिमम होगी। तो ये जो हमारा टाइम पीरियड था, कितना टाइम पीरियड, कितना पीरियड हो गया, बारह बजे से एक बजे, एक घंटा, ये टाइम पीरियड। कितना टाइम पीरियड, ये जो काल है हमारा, कौन सा काल, जिस टाइम पीरियड में पानी दूरस्थ बिंदु से आउटलेट पॉइंट तक पहुंच रहा है, उस टाइम पीरियड को हम क्या बोलते हैं, टाइम ऑफ कंसंट्रेशन। उसको बोलते हैं हम क्या, उसको बोलते हैं टाइम ऑफ, उस टाइम पीरियड को हम बोलते हैं टाइम ऑफ कंसंट्रेशन। तो भाई ये चीज बताओ, टाइम ऑफ कंसंट्रेशन क्लियर है क्या होती है? टाइम ऑफ कंसंट्रेशन वो टाइम पीरियड होता है जिस टाइम पीरियड में पानी दूरस्थ बिंदु से, दूरस्थ मतलब फारदेस्ट पॉइंट, फारदेस्ट पॉइंट, पानी दूरस्थ बिंदु से आउटलेट पर पहुंचता है। आउटलेट मतलब कौन सा पॉइंट है जहां पर हम मेजर कर रहे हैं, उस टाइम पीरियड को हम बोलते हैं टाइम ऑफ कंसंट्रेशन। ठीक है, अब मुझे टाइम ऑफ कंसंट्रेशन क्लियर हो गया, लेकिन मुझे अभी भी क्रिटिकल रेनफॉल तो पता ही नहीं चली क्या होती है क्रिटिकल रेनफॉल। क्रिटिकल रेनफॉल मैंने आपको बताया ही नहीं, तो पता कैसे चलेगा। देखो भाई क्रिटिकल रेनफॉल क्या होता है कि अगर बारिश हुई हमारी बारह बजे से लेकर के साढ़े बारह, तो अगर बारिश जब बारह से एक बजे तक हुई थी और एक बजे इसकी डेप्थ क्या प्राप्त होगी हमको, मैक्सिमम, वो मान लो हमको मैक्सिमम कितनी प्राप्त हुई है, तीन मीटर डेप्थ। तो तीन मीटर डेप्थ कब प्राप्त होगी, जब तीन मीटर डेप्थ कब प्राप्त होगी? जब क्या होगा, तीन मीटर डेप्थ हमें तब प्राप्त होगी जब ये पॉइंट यहाँ पर पहुँच जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर बारिश हुई ही कब से कब तक है, बारह से और साढ़े बारह तक हुई है, तो इस टाइम पीरियड में आपको ये जो डेप्थ है क्या मैक्सिमम मतलब तीन मीटर प्राप्त हो पाएगी? बिल्कुल भी नहीं हो पाएगी। कितनी प्राप्त हुई आपको? दो पॉइंट आठ मीटर प्राप्त हुई है। तो ये जो रेनफॉल हुई है, जिसका टाइम पीरियड, जिसका ड्यूरेशन, रेनफॉल ड्यूरेशन, जिसका rainfall duration time of concentration को अपन डिनोट कर देंगे स्मॉल टी सी से, और रेनफॉल ड्यूरेशन को केवल स्मॉल टी से। ये जो रेनफॉल ड्यूरेशन थी मतलब कितनी, ओनली आधे घंटे की। इस रेनफॉल ड्यूरेशन में हमको डेप्थ मैक्सिमम प्राप्त हो रही है क्या? नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? क्योंकि इस बिंदु का पानी तो यहाँ तक पहुंचा ही नहीं। जब ये पहुंचा तब तक बारिश बंद हो चुकी थी, तो पूरे एरिया से पानी मिला ही नहीं इसको। तो रेनफॉल ड्यूरेशन की वैल्यू अगर इससे कम है तो हमको मैक्सिमम डेप्थ प्राप्त नहीं होगी। अगर इससे ज़्यादा है, अगर रेनफॉल ड्यूरेशन की वैल्यू हमारी टाइम ऑफ कंसंट्रेशन से ज़्यादा है, एक घंटे में पानी पहुंच रहा है लेकिन बारिश हो रही है चार बजे तक, मतलब हमको कितनी डेप्थ मिलेगी? तीन मीटर तो मिलेगी ही मिलेगी। तो ये जो रेनफॉल थी, जिस रेनफॉल, जिस रेन, ये कौन सी रेनफॉल, जिसमें rainfall duration time of concentration से क्या है, ज़्यादा है, मतलब बारिश एक घंटे से ज़्यादा हुई है, तो उस रेनफॉल को हम क्या बोलेंगे? Critical rainfall. तो क्रिटिकल रेनफॉल क्या होती है? क्रिटिकल रेनफॉल वो होती है जिसमें rainfall duration time of concentration से अधिक होता है, या दूसरे शब्दों में कहा जाए वो रेनफॉल ड्यूरेशन जिसमें आउटलेट को पानी कंप्लीट एक कैचमेंट एरिया से प्राप्त होता है, पूरे कैचमेंट एरिया से प्राप्त हो पा रहा है यहाँ पे पानी, तो उसको हम क्या बोलेंगे? क्रिटिकल रेनफॉल। तो यहाँ पर देखो आप पहले इसको उतार लेंगे, इस फॉर्मूले को उतार लेंगे, उसके बाद मैं दो लाइन लिखवाऊंगा। स्मॉल एरियाज के लिए वैसे सूटेबल होता है ये, पचास हेक्टेयर वगैरह बहुत स्मॉल एरियाज के लिए सूटेबल होता है ये वाला मेथड जो है हमारा। पहले तो आप इसको उतार लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। ये क्रिटिकल रेनफॉल लिख रहा है और ये एरिया इन हेक्टेयर लिख रहा है। अब मैं इसके बाद में यहाँ पर अब अपन नोट लिखेंगे, नोट नंबर वन लिखेंगे, नोट नंबर वन लिखेंगे और उसमें लिखेंगे, नोट नंबर वन में लिखेंगे क्रिटिकल रेनफॉल। इसमें लिखेंगे क्रिटिकल रेनफॉल के बारे में लिखेंगे। कौन सी रेनफॉल होती है? जब रेनफॉल ड्यूरेशन, ब्रैकेट में स्मॉल टी, जब रेनफॉल ड्यूरेशन कॉमा लगाएंगे, कॉमा टाइम ऑफ कंसंट्रेशन से अधिक होता है तो प्राप्त रेनफॉल को क्रिटिकल रेनफॉल कहा जाता है। तो इसकी कंडीशन क्या हो गई, T should be greater than equal to T C. Note number 2 लिखेंगे। नोट नंबर 2 क्या लिखेंगे, time of concentration. Note number 2 में लिखेंगे टाइम ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, कि ये कौन सा होता है भाई, टाइम ऑफ कॉन्सेंट्रेशन है क्या चीज, इसके बारे में लिखेंगे टाइम ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। इसमें लिखेंगे टाइम ऑफ कॉन्सेंट्रेशन में टीसी कैचमेंट एरिया के फारदेस्ट पॉइंट, मतलब दूरस्थ बिंदु, सबसे दूर, कैचमेंट एरिया के फारदेस्ट पॉइंट से आउटलेट तक पानी के पहुँचने का समय टाइम ऑफ कॉन्सेंट्रेशन कहलाता है, टाइम ऑफ कॉन्सेंट्रेशन कहलाता है। तो ये अपना पहला मेथड था रेशनल फॉर्मूला। दूसरा मेथड कौन सा है हमारा, वो है एम्पेरिकल मेथड। तो एम्पेरिकल मेथड क्या है, एम्पेरिकल मेथड क्या है हमारा, देखो भाई, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि एम्पेरिकल का मतलब क्या होता है। एम्पेरिकल का मतलब होता है हमारे कुछ फॉर्मूले होते हैं जिनको हम साइंटिफिक जो हमारे कोई रूल्स हैं या हमारे कोई लॉज हैं उनको फॉलो करके हम बनाते हैं। हमारे कोई भी हुए फॉर्मूले, जैसे आप क्यू बराबर एरिया इंटू वेलोसिटी, ये सब चीज़ें। लेकिन अब क्या हुआ, वेलोसिटी को हम मेजर कर रहे हैं कैसे, दूरी बटे समय, ऐसे याद करें। सारे हमारे इनमें लॉज जो हैं फिजिकल जो हमारे लॉज हैं सारे हमारे फिजिक्स के लॉज इनमें वैलिड है। लेकिन कुछ फॉर्मूले ऐसे होते हैं हमने कुछ भी चीज़ नहीं देखी, हमें कोई लॉ नहीं पता, हम केवल एक हमने उसमें सामंजस्य बिठा कर संबंध बिठा करके हमने खुद का फॉर्मूला बना दिया। जैसे मान लो मैं ऊपर से क्या कर रहा हूँ, ऊपर से मैंने एक पत्थर को गिराया नीचे, ठीक है, कौन से माले से, दसवें माले से गिराया और वो नीचे पहुंचा दस सेकंड में, नौवें से गिरा रहा हूं तो नौ सेकंड में पहुंच गया, आठवें से आठ सेकंड में, तो मैंने रिलेशन बना दिया एक माला बराबर एक सेकंड, एक सेकंड, ठीक है। तो इससे क्या है, मैं उसकी स्पीड बता रहा हूं अपना खुद का फॉर्मूला बना करके, तो मैंने उसका नाम रख दिया खुद के नाम पे। तो वो ये जो फॉर्मूले होते हैं होते हैं हमारे एम्पेरिकल। लेकिन मैं पत्थर को गिरा रहा हूँ, उसमें सारी चीज़ देख रहा हूँ कि पत्थर नीचे जा रहा है तो उस पर एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है और हवा के द्वारा पत्थर के सरफेस पर लग रहा है ड्रैग फोर्स, और पूरे पूरे फोर्सेस को इक्विलिब्रियम में लेकर के फिर मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ उसकी स्पीड को, तो वो कौन से होंगे हमारे, उसके द्वारा जो हमें फॉर्मूले प्राप्त होंगे स्पीड के, वो होंगे हमारे कैसे फॉर्मूले, वो होंगे हमारे फिजिकल फॉर्मूले, ठीक है। तो उनका जो आप यूज़ करोगे वो हमारे फंडामेंटल उसके अंदर लॉस सारे लगेंगे, तो उसके द्वारा जो भी वेलोसिटी निकलेगी उसकी यूनिट निकलेगी बकायदा क्या, मीटर पर सेकेंड, इस तरह से निकलेगी जो भी फॉर्मूला बना हमारा। लेकिन ऐसे जो फॉर्मूले हुए केवल मैंने अपने संबंध से बना दिए कि भाई ऐसे कुछ रिलेशनशिप देख करके कि ऊपर से नीचे इतनी देर में गिर रहा तो ये वेलोसिटी होगी, इतने में गिर रहा तो ये वेलोसिटी होगी, और खुद का ही फॉर्मूला बना दिया, कोई भी फिजिकल फोर्स नहीं लिया और लॉ नहीं लिया। वो कौन से फॉर्मूले होते हैं सारे हमारे, वो होते हैं एम्पेरिकल फॉर्मूले। तो कुछ एम्पेरिकल फॉर्मूले हैं, कुछ हमारे वैज्ञानिक थे उन्होंने डिस्चार्ज को मेजर किया डायरेक्टली किसी न किसी आधार पे अपने अपने कांस्टेंट दे करके। तो देखो ये डिस्चार्ज डिकेंस पहला है, डिकेंस फॉर्मूला क्यू बराबर सी डी इंटू ए की पावर तीन बटे चार की, ऐसे निकाल लो आप। सी डी कांस्टेंट होता है डिकेंस, छः से इक्कीस के करीब इसकी वैल्यू रहती है। और हमारा ए क्या है, एरिया है, कैचमेंट एरिया किसमें है लेकिन किलोमीटर स्क्वायर, पहले किसमें था हेक्टेयर में, ये है किलोमीटर स्क्वायर। ये Reeves formula C R into A की पावर दो बटे तीन, ये है रेव्स कांस्टेंट और एरिया किलोमीटर स्क्वायर। ये है इंग्लिश फॉर्मूला 123 रूट है, ये ऑब्जेक्टिव से निकालने के लिए आपको बता दूं मैं, जबकि इसका फॉर्मूला अलग होता है 124 प्लस में ए 124 इंटू ए अपॉन में रूट करके होता है अपना फॉर्मूला, वो काम का नहीं है, आपको ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से ये याद रखना है बस। तो आप देखो ऐसे ही इसी क्रम में आप ध्यान रखेंगे।
जिससे आपको पावर का ध्यान रहे, नहीं तो आप गलत यही करेंगे। इनको हल्के में नहीं लेना बिल्कुल। लास्ट ईयर क्वेश्चन आया है डब्ल्यू आर डी में देख लेना आप कि डिकेंस फॉर्मूला पूछा था। हाँ डिकेंस फॉर्मूला पूछा था। डिकेंस फॉर्मूला में जो डिस्चार्ज होता है एरिया की किस पावर के समानुपाती होता है, दो बटे तीन, तीन बटे चार, चार बटे तीन या तीन बटे दो, ऐसे। तो क्या आंसर आएगा इसका? तीन बटे चार। इतना सा ही पूछेंगे आपसे, न्यूमेरिकल नहीं आएगा इस पर। तो ये हमारे इंपेरिकल फॉर्मूले उतार लेंगे भाई, स्क्रीनशॉट ले लेंगे। इसके बाद मैं तीसरा मेथड बताता हूँ, प्रोबेबिलिटी मेथड। प्रोबेबिलिटी मेथड काम का नहीं है इतना, उसमें केवल काम की चीज़ जो है वो मैं आपको बताता हूँ। वो भी एक हमारा पूरा पूरा कॉम्प्रहेंसिव सब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं उस पर। तो सी है हमारा कौन सा मेथड? प्रोबेबिलिटी मेथड। इसमें दो चार टर्म जो हैं वो काम की हैं, उनसे क्वेश्चन पूछ सकता है, तो उनको मैं लिखवा देता हूँ, उन टर्म्स को मैं लिखवा देता हूँ, वो मुझे थोड़ी सी इंपॉर्टेंट लगती है। तो देखो प्रोबेबिलिटी मेथड मतलब संभावना के आधार पर अपन निकालेंगे कि किस तरह से हमारी ये जो प्रोबेबिलिटी के आधार पर हम किस तरह से निकाल पाए। भाई पुराने पिछले कई सालों का डेटा लिया जाता है, ठीक है, उसको हम सीरियल वाइज ले लेते हैं, लिख दिया 1990 में इतनी थी, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, पचानवे, उन सभी डेटा को क्या है बढ़ते हुए क्रम में इंक्रीजिंग ऑर्डर में हम लिख देते हैं। कैसे लिखते हैं? सबसे ऊपर हम लिखेंगे, सॉरी डिक्रीजिंग ऑर्डर में, सबसे पहले हम लिखेंगे उन्नीस सौ तिरासी में आई थी सबसे ज़्यादा बाढ़, कितने, कितना पानी था उसके अंदर, बी दस मीटर क्यूब पर सेकेंड, उसके बाद नौ मीटर क्यूब पर सेकेंड, फिर सात छः पाँच ऐसे करेंगे। जैसे कि अगर आपको समझाऊं मैं, मान लीजिए, और फिर हम प्रोबेबिलिटी के आधार पर हम निकालते हैं उस डिस्चार्ज की वैल्यू को। हमने सभी को ऐसे डिक्रीजिंग ऑर्डर में पुट कर दिया, फिर हम देखेंगे, जैसे कि पहले आ, आपको समझाना चाहूँ मैं, मान लीजिए धोनी ने पहले मैच में बनाए सौ रन, दूसरे ने बनाए 120, तीसरे ने बनाए 160, चौथे में बनाए उसने 110, पाँचवें बनाए उसने 125। जितने मैच थे उन सबको हमने ऐसे देख लिया। अब हम इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख देंगे। सबसे पहले क्या लिखेंगे, 160, 125, 120, 110 और 100। इसको हमने रैंक दे दी वन, दो, तीन, चार, पाँच। अब हम क्या कह रहे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, मतलब हर पांचवें साल के बाद कितना आएगी, 160 रन बनाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद में हर पाँच साल के बाद फिर कितना बनाएगा, 125। अरे ये कोई ज़रूरी थोड़ी है कि इतने बनाएगा ही बनाएगा, हम तो क्या बता रहे हैं, संभावना ही तो बता रहे हैं, इतनी प्रोबेबिलिटी है कि वो हर पाँच साल के बाद इतने इतने रन बनाएगा। लेकिन ये ज़रूरी है क्या, ये फिक्स हो गया कि इतने बनाएगा ही बनाएगा? बिल्कुल नहीं। तो इस तरह से यहाँ पर भी लेते हैं कि भाई ये पूरे डिस्चार्ज को हम लिख लेते हैं, उनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते हैं, फिर हम प्रोबेबिलिटी के आधार पर निकालते हैं कि इतने सालों बाद इतना डिस्चार्ज प्राप्त होगा, इतनी बाढ़ आएगी या फिर इतना पानी हमको प्राप्त होगा। तो ये है हमारा प्रोबेबिलिटी मेथड।
तो यहाँ पर आपको दिख रहा है ना, ऐसे ऐसे ही पूरी टेबल्स बनती हैं, उसके आधार पर अपन निकालते हैं। इसका मतलब क्या है कि जो हमारा सब्जेक्टिव है उसके आधार से तो हमारे ठीक है ये, लेकिन ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से ये वाला इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन दो तीन चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट है। ये जो मैंने आपको टाइम पीरियड बताया था ना, जिस टाइम पीरियड के बाद जो मैंने आपको बताया डिस्चार्ज सबसे मैक्सिमम था ना, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम पीक फ्लड या पीक डिस्चार्ज। तो जिस टाइम पीरियड के बाद पीक डिस्चार्ज के होने की संभावना होती है, आने की संभावना, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं रिटर्न पीरियड या फिर रिकरेंस इंटरवल। रिटर्न पीरियड या इसका दूसरा नाम है रिकरेंस इंटरवल। इसको हम टी से डिनोट करते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कुछ चीज़ों में रिलेशनशिप होती है, वो क्या-क्या होती है, रिलेशनशिप इंपॉर्टेंट है। टी या तो बोला जाए हमारा small P, P is equals to क्या होता है हमारा वन अपॉन टी। तो पी क्या है, प्रोबेबिलिटी है, और टी क्या है, रिटर्न पीरियड। तो पी है हमारी प्रोबेबिलिटी और टी क्या है, टी के लिए आप लिख देंगे रिटर्न पीरियड। दूसरा जो है अपना वो है रिलायबिलिटी। वो क्या होता है reliability, one minus P to the whole power N. बताऊंगा मैं आपको एन बराबर क्या है, नंबर ऑफ ईयर्स। और एक आता है हमारा जो इंपॉर्टेंट वो है risk, one minus one minus P to the whole power N. तो ये तीन पॉइंट है हमारे इस मेथड से रिलेटेड जो पूछे जा सकते हैं आपसे। पहले मैं इनका मतलब बताता हूँ आपको, मतलब क्या होता है। देखो भाई, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। रिलायबिलिटी क्या है कि प्रोबेबिलिटी के अंदर भी क्या होता है, प्रोबेबिलिटी जो होती है हमारी, उस प्रोबेबिलिटी के अंदर भी हम देखते हैं कितने चांसेस हैं। हम जैसे कहते हैं कि भाई धोनी जो है छठे मैच में 160 रन बनाएगा, ठीक है। अब ये जो हमारा मैच चल रहा था, छठे मैच में धोनी 160 रन बनाएगा, उसकी 90% गारंटी है। मतलब हम एक तो अंदाज लगा रहे हैं 160 बनाएगा, वो तो प्रोबेबिलिटी है ही है। प्रोबेबिलिटी में बता रहा हूं कितना अश्योर हूं मैं, मतलब कितने परसेंट में इसके अंदर मेरी श्योरिटी है, ठीक है। तो कितना बता रहा हूं, 90% क्या है, उसमें भी मतलब मेरी क्या है, भरोसे की बात कर रहा हूं मैं, गारंटी की 90% है। मतलब मैं 160 रन बनाएगा, ये मेरी पूरी गारंटी नहीं है। पूरी गारंटी मतलब क्या हो गया, आपने फोरकास्टिंग कर दी, पूर्वानुमान कर दिया आपने, तो भविष्य बता दिया, ठीक है। ऐसा थोड़ी ना होता, अगर ऐसा पता चल जाएगा तो, तो हम सारे सारे स्ट्रक्चर्स को उसके अनुसार ही डिजाइन करेंगे। तो ये जो हमारी बात थी किससे रिलेटेड थी हमारी, ये थी रिलायबिलिटी। इसको कहते हैं हम रिलायबिलिटी। कैसे निकालेंगे रिलायबिलिटी को, निकालें one minus P to the whole power N. फिर से बता देता हूं मैं, कि अगर धोनी, अगर हम बोल रहे हैं कि धोनी छठे मैच में एक रन बना देगा तो हमारी क्या है ये? प्रोबेबिलिटी है। प्रोबेबिलिटी के अंदर भी हमारी क्या हो रही है बात? गारंटी कितने परसेंट गारंटी आप कितने बनाएगा बनाएगा? भाई 90 परसेंट गारंटी। तो रिस्क कितनी है कि वो नहीं बनाएगा? तो आप क्या करोगे, 100 में से घटाओगे 90 को तो कितना आएगा? 10 परसेंट रिस्क है। मतलब मेरी बात सच होगी, 90 परसेंट इसकी गारंटी है, मेरी बात सच नहीं होगी, 10 परसेंट गारंटी नहीं है। लेकिन आपको मालूम है कि प्रोबेबिलिटी को हम हमेशा फ्रैक्शन के रूप में पढ़ते हैं। आपने कभी परसेंटेज में पढ़ा है प्रोबेबिलिटी को? कभी नहीं पढ़ा। कैसे पढ़ते हैं हम? फ्रैक्शन में 0.6, 0.9 और मैक्सिमम कितनी होती है? 1 होती है। ठीक, तो यहाँ पर हम किससे रेशो निकालेंगे? हम 100% ना लेकर के क्या करेंगे? 1। तो अगर मैं बोल रहा हूं कि 90% श्योर हूं मतलब 0.9, फ्रैक्शन में कितना होगा? 0.9। तो आप क्या बताओगे कि रिस्क कितनी है? तो रिस्क कैसे निकालोगे? वहां करते हैं 100 माइनस नब्बे परसेंट बराबर कितना? 10% रिस्क है। यहां पर क्या करेंगे? 1 minus zero point one zero point nine is equals to zero point one. तो ये जो रिस्क है, रिस्क यही तो होगा हमारा 1 माइनस रिलायबिलिटी। तो रिस्क क्या होगी हमारी? 1 माइनस रिलायबिलिटी। तो ये आपसे पूछ सकता है फॉर्मूलेज ओनली। इस पर क्वेश्चन अगर होगा तो मैं आपको करवाऊंगा क्वेश्चन, जब हम क्वेश्चन बैच लेंगे तब मैं आपको करवाऊंगा, सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा वहां पे इससे रिलेटेड। तो देखो ये हमारी सारी चीजें इससे रिलेटेड कुछ टर्म्स थी। आप रिटर्न पीरियड के बारे में लिखना चाहो तो लिख सकते हो आप, रिटर्न पीरियड या रिकरेंस इंटरवल। क्या होता है रिटर्न पीरियड, इसके बारे में लिखेंगे। ये वो टाइम पीरियड होता है जिसके बाद फ्लड के फिर से आने की संभावना अधिक होती है। यहां तो फ्लड की बात करेंगे। तो ये हमारी किस रिलेटेड बातें थी? ये हमारी बातें थी प्रोबेबिलिटी मेथड। तो हम कंप्लीट पढ़ चुके हैं तीनों तीनों मेथड को, ए बी और सी। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे इन्फिल्ट्रेशन के बारे में। नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा infiltration. Thank you so much, revision करते रहें।